हेलो एवरीवन आज हम सीखेंगे French Language के बारे में। French Language क्या होती है, ये कहाँ बोली जाती है, ये कहाँ की राष्ट्रभाषा है, इसके कितने फ़ायदे हैं और हम करियर में इसको आगे कैसे स्कूल, कॉलेज और अपनी लाइफ में कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो फ्रेंच है, फ्रेंच एक ऑफिशियल लैंग्वेज है फ्रांस की, और फ्रांस के अलावा इसको लगभग 40 से 42 देशों में बोला जाता है। इंग्लिश के बाद हम सबसे ज़्यादा जो बोले जाने वाली भाषा है वो फ्रेंच है। आजकल अगर हम इंडिया में देखें तो स्कूल में, कॉलेजेस में और यूनिवर्सिटीज़ में और आगे करियर प्रोस्पेक्टिव में फ्रेंच को बहुत ही ज़्यादा हम लोग सीख रहे हैं। अगर हम बात करें स्कूल के बारे में तो स्कूल के अंदर क्लास फाइव से लेकर के, जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, फाइव से लेकर के फ्रेंच स्टार्ट हो जाती है और उसके बाद class six, seventh, eight and tenth, twelfth तक French as a optional language रहती है और बच्चे इसको पढ़ते हैं। इसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सारे बच्चे इसका जो है ऑप्शनल लैंग्वेज इसको as a official language choose करते हैं। फिर इसके बाद जब बच्चे सीख लेते हैं तो इसको एज अ लैंग्वेज भी सीखा जाता है और बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी और J N U Jawaharlal Nehru university, उसके अंदर इसका ऑफिशियल कोर्स किया जाता है। <clears throat> जब बच्चे कोर्स कर लेते हैं, इसमें डिप्लोमा कोर्स होता है, इसमें ग्रेजुएशन होता है, इसमें मास्टर्स होती है, तो उसको करने के बाद जो करियर पर्सपेक्टिव हैं एक व्यक्ति के, एक स्टूडेंट के, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वो बहुत ज़्यादा कैसे बढ़ जाते हैं कि फॉर एग्जांपल आपको फ्रेंच आती है तो फ्रेंच करने के बाद आप किसी भी मल्टीनेशनल कंपनी में जा सकते हैं, किसी भी आ, आप किसी भी एक, एक एजेंसी में जा सकते हैं जो टूर गाइडिंग का काम करती है, आप एक ट्रांसलेटर बन सकते हैं, आप एक एम्बेसी में काम कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें, आप एक टीचर भी बन सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो एक व्यक्ति जिसने फ्रेंच या कोई लैंग्वेज नहीं सीखी है और एक व्यक्ति जिसने किसी स्टूडेंट ने फ्रेंच सीखी है या कोई भी लैंग्वेज सीखी है, उसके करियर पर्सपेक्टिव ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहे। सो इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करेंगे आज हमारा फर्स्ट कोर्स French Language का।